अनुजा जी मुझे भी सुन लीजिए। सुनिए अब क्या क्या हुआ। पहला काम धारा 370 हट गई, दूजा काम मंदिर की छत पट गई, तीजा काम भारत की वैल्यू बढ़ाई, सारा जग देखे इज्जत की नजर से, मोदी फिर से आई आवाज घर घर से, मोदी फिर से आई आवाज घर घर से, मोदी फिर से। क्या हुआ, दिखा नहीं? बम विस्फोटों में मरना अच्छा लगेगा क्या? फिर से वो दौर आ जाए। भारत को नए हथियार दिए हैं, दहशत वाले दौर मार दिए हैं, पाक वाली साजिशों को रोक दिया है, घर में ही घुसकर ठोक दिया है। अब सुनना बदलाव क्या आया। गोलीगर एक चले कभी उधर से तो हजार गोली चलती इधर से, मोदी फिर से आई आवाज घर घर से, मोदी फिर से। इनको दिक्कत क्या है? किस्मत पंजे वालों की तो झूल रही है, फूल की वजह से दम फूल रही है। किस्मत पंजे वालों की तो झूल रही है, फूल की वजह से दम फूल रही है। भ्रष्टाचारियों का दल एक हुआ है, हारेंगे तो ईवीएम हैक हुआ है। भ्रष्टाचारियों का दल एक हुआ है, हारेंगे तो ईवीएम हैक हुआ है। जनता भी ऊब गई विपक्षियों की रोज रोज वाली बकर बकर से, मोदी फिर से आई आवाज घर घर से, मोदी फिर से।
इससे पहले कि आप बोलें, ये मुझे बताइए, कैंडिडेट आपका भाग गया, इनकी गलती क्या है उसमें?
नहीं नहीं, इनकी तो कोई गलती ही नहीं है।
या आज इंदौर में?
हाँ, सुनिए ना, इनकी कोई गलती ही नहीं है।
हाँ।
बड़े से बड़े इनके नेता गाड़ी में बैठा के उसको ले जा रहे हैं और उसके पुराने केस को खोलने का प्रयास करके उसको धमका रहे हैं।
अरे तो भाई ऐसे आदमी, ऐसे आदमी को लेने से पहले आपको देखना था कि नहीं देखना?
इंदौर वाले में, इंदौर वाले नहीं नहीं, ऐसे ऐसे आदमी तो अब अरविंद केजरीवाल को जेल में डाल दिया, ऐसे ऐसे आदमी मनीष सिसोदिया को डाल दिया, हेमंत सोरेन को डाल दिया।
हम्म। नहीं भाई, आप, आपका अपना वो, वो
या तो जेल में जाओ या मेरे खेल में आओ, ये इनका खेल है। पूरा देश देख रहा है इनको।
पूरा देश यही देख रहा है कि आपके चोर उचक्के आप ही के साथ ही खड़े हैं, भाजपा में तो नहीं है। आज तक इतने साल हो गए, आप तो किसी पे भी उंगली ना उठा पाए। अभी तो भूपेश बघेल का भी आप देख लीजिए कितना बड़ा वो आ, केस सामने आ गया। अब ये देखिए महादेव ऐप के अंदर। और काहे आप अधीर रंजन चौधरी को कह रहे हैं हमें वोट दीजिए, काहे बोल रहे हैं?
आ, बहन ने बहुत अच्छी बात कही है। नारायण राणे किसका नाम है मुझे नहीं पता, येदियुरप्पा कहाँ गया मुझे नहीं पता, किस जेल में। हेमंत शर्मा बिस्वा जिस पर चक्की पिसिंग चक्की पिसिंग चक्की पिसिंग का नारा गृह मंत्री जी लगाते थे, वो कहाँ गया? इतनी मोटी फाइल मुकुल राय से शुभेंदु अधिकारी तक, वो किस पार्टी में है और किसका नारा लगाता है, ये पूरा देश देख रहा है।
अब आप ये तो सोचिए राहुल गांधी को कितनी बार लॉन्च करोगे?
अधीर रंजन चौधरी ने इनके लिए वोट क्यों मांग लिया? मतलब टीएमसी को मत दो, इनको दे दो।
देखिए, अधीर रंजन चौधरी ने क्या कहा वो तो बात की बात है,
क्यों? अभी की बात है, बाद की कैसे?
पर, पर, पर कई इनके, कई इनके, कई इनके, कई इनके हैं, इनके कई बिहार में नेता हैं जो congress के लिए और अलायंस के लिए वोट मांग रहे हैं। आपने देखा पशुपति पारस जी और चिराग पासवान जी, वो किसके लिए वोट मांग रहे हैं? सबने देखा है कि congress और अलायंस के लिए है।
ना बोल पाओगे। सुनो ना, सुनो ना, अधीर रंजन चौधरी को निकालो ना, निकालो ना उनको, क्योंकि वो तो तुम निकाल नहीं पाओगे। अब कुछ करो ना उनके लिए।
congress को मैं याद दिलाना चाहता हूं कि लोकतंत्र और संविधान का गला घोट करके इमरजेंसी यही लगाए थे। सारे, सारे विपक्षियों को जेल में भेज दिया गया था। आइए चार पंक्तियां देता हूं, आपका साथ चाहता हूं क्योंकि भाई इतिहास छोड़ता नहीं। सुने, सच क्या है झूठ क्या है नहीं तोलते हो तुम, सच क्या है झूठ क्या है नहीं तोलते हो तुम, इतिहास से अनजान हो मुंह खोलते हो तुम, इतिहास से अनजान हो मुंह खोलते हो तुम, आती है हंसी जोर से हिंदुस्तान को, आती है हंसी जोर से हिंदुस्तान को, खतरे में संविधान जब भी बोलते हो तो। अच्छा, और एक, एक, एक नई नई तस्वीर, एक नया मॉडल चल गया भाई यूपी की ओर जब देखा जा रहा है। चार पंक्ति आपका समर्थन चाहूंगा, आप सब वाकिफ है क्या हो रहा है क्या नहीं। कि गुंडा न गैंगवार है यूपी में आजकल, गुंडा न गैंगवार है यूपी में आजकल, माफिया भी तार तार है यूपी में आजकल, माफिया भी तार तार है यूपी में आजकल, बाबा ने दबंगों का जोश ठंडा कर दिया, शिमला सी अब बहार है यूपी में आजकल, शिमला सी। और सुनिए एक और बात मैं कहना चाहूंगा, एक जो इंदौर से जिन्होंने नाम लिया उनका नाम अक्षत सिंह बम है, है ना? तो एक देखिए प्रयोग कि हाँ, इंदौर में तो बम भी सहायक नहीं रहे, इंदौर में तो बम भी सहायक नहीं रहे, सूरत में मुंह दिखाने के लायक नहीं रहे, सूरत में मुंह दिखाने के लायक नहीं रहे, रण छोड़ छोड़ भागते कांग्रेसी सिपाही, रण छोड़ छोड़ भागते कांग्रेसी सिपाही, खुद कह रहे दल में मेरे नायक नहीं रहे। और आखिरी, आखिरी एक इशारा और, बात हो रही थी, भाई साहब उपाध्याय जी ने कहा विपक्षी एकता और सब सबको, लेकिन जब जब उन लोगों ने सरकार बनाई आपने समर्थन दिया, चार छह महीने के अंदर खींच लिया। इतिहास आप लोग को जानना चाहिए। एक तस्वीर रख रहा हूं, सुने। कड़वी है बात सच्ची मगर बोल रहा हूं, कड़वी है बात सच्ची मगर बोल रहा हूं, इतिहास की तुला में तुमको तोल रहा हूं, इतिहास की तुला में तुमको तोल रहा हूं, गुजराल देव गौड़ा चंद्रशेखर चरण सिंह, गुजराल देव गौड़ा चंद्रशेखर चरण सिंह, सरकार जो गिराई पोल खोल रहा हो। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
ये बेरोजगार अगर वोट उल्टा दे गए तो दिक्कत हो जाएगी।
देखिए, बेरोजगार की वोट उल्टा देने की बात तो आप छोड़ ही दीजिए, आप ये देखिए कि ऑपोजिशन के कितने लोग हम में अपना रोजगार ढूंढ रहे हैं। ये तो आप देखिए कि कितने लोग रोजगार हम में ढूंढ रहे हैं। उन्हें मालूम है कि कुर्सियां वहां पर हट चुकी हैं, वो यहाँ पर दिलों के सरकार ढूंढ रहे हैं। ये बात करने आए हैं यहाँ पर। अरे आप इस बात को समझिए, ये कह रहे थे कि क्या कह रहे थे, सुई नहीं बनी, क्या बोले, क्या सुई बनी कि नहीं बनी पता नहीं क्या। ये बोल रहे हैं कि शायद INDIA का जो जन्म, क्योंकि INDIA ही था ना, INDIA का जन्म 1947 के बाद ही हुआ है, उससे पहले तो भारत चल रहा था। हम भारत वापस लेकर आए हैं, आप INDIA Alliance में कूदते रहिए। हम तो भारत लाए हैं जो 1947 से पहले का था और उस वक्त आप नहीं थे। तो ये याद रखिएगा, ये संस्कारों का देश है, congress से नहीं चल सकता।
वाकई ये देश जो है संस्कारों का है, संस्कृति का है, समन्वय का है, सहिष्णुता का है, सौहार्द का है, पर ये बांटने का काम INDIA और भारत में भी बांट रहे हैं लोग। यही ये संस्कार किसका है पूरा देश देख रहा है। अब 10 सेकेंड, एक कुछ चीज़ें चूंकि अभी आई है चर्चा, हमारे कवि जी ने तानाशाही और इस पर की। आज जो 10 साल में जो इस देश में तानाशाही और जो विचार चल रहा है, उस साहब के विचार पर मैं कुछ चर्चा करना चाह रहा था, कुछ पंक्तियाँ। साहब की आदत है हर एक बात पे बेवजह तिल का तार करते हैं, अपने मित्रों पे जान निचार कर, निसार करते हैं। सच तो उनकी जुबा पे आता ही नहीं, सिर्फ झूठ का वो कारोबार करते हैं। उनके सपने निराले हैं क्योंकि वो मुसोलिनी, ट्रंप, पुतिन के दीवाने हैं। साहब के सपने क्या क्या सपने हैं जरा देखिए। 400 पार करने वाले, आरक्षण को समाप्त करने वाले, संविधान को तार तार करने वाले, युवाओं को बेरोजगार करने वाले, महंगाई से लोगों को खत्म करने वाले और मित्रों को मालामाल करने वाले।
वो कह रहे हैं आरक्षण, आरक्षण के आरक्षण किसने बोला खत्म करने को?
ये ये सपने 10 सेकेंड लास्ट। बातें तो वो बड़ी बड़ी करते हैं, आप देखते होंगे हमेशा ऐसा छोड़ेंगे कि मंगल ग्रह तक पहुंच जाता है। बातें तो बड़ी बड़ी करते हैं पर अपनी ही जनता से धोखाधड़ी करते हैं। साहब हिंदू मुस्लिम करके देश के नफरत की बड़ी बड़ी दीवारें खड़ी करते हैं। देखिएगा, अक्सर महिला सुरक्षा के नाम पर वो अपना पीठ थपथपाएंगे, आप देखते हैं ना जब भी बातें होंगी तो, पर बृजभूषण प्रज्वल पर होठ तक ना हिलाएंगे। कठुआ, हाथरस, मणिपुर पर, पर, मणिपुर पर भी वो चुप हो जा, जाएंगे। महिलाओं का शोषक हो जिनका सहयोगी, नारी शक्ति को क्या सम्मान दिला पाएंगे? आज जिस तरह से पूरी चर्चा है देश में नारी के शक्ति पर, जिस तरह से प्रज्वला ने किया है, रेवन्ना ने किया है, उस दरिंदे पर एक शब्द भाजपा के लोगों के मुंह से समेत प्रधानमंत्री नहीं बोल पा रहे हैं। ये पूरा देश देख रहा है।